बिहार के पटना सिविल कोर्ट से एक दर्दनाक खबर सामने आ रही है, जहां सिविल कोर्ट के गेट संख्या एक के समीप स्थित ट्रांसफार्मर के ब्लास्ट करने से एक अधिवक्ता की मौत झुलसकर मौके पर हो गई। वहीं करीब आधा दर्जन अधिवक्ता झुलसकर गंभीर रूप से घायल हैं, जिन्हें पटना पीएमसीएच में भर्ती कराया गया है। अचानक हुए इस हादसे के कारण कोर्ट कैंपस से हड़कंप मच गया। वहीं सूचना के बाद फायर ब्रिगेड का दमकल वाहन मौके पर पहुंचा और काफ़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया। मृत अधिवक्ता की पहचान देवेंद्र प्रसाद के रूप में की गई है, जो कि दिव्यांग बताए जा रहे हैं। वहीं सूचना के बाद मौके पर पहुंचे पुलिसकर्मियों ने गंभीर रूप से घायल सभी आधा दर्जन अधिवक्ताओं को पीएमसीएच पहुंचाया, जहां उनका उपचार चल रहा है। वहीं इस घटना के बाद वकीलों में काफ़ी आक्रोश देखने को मिला। आक्रोशित अधिवक्ताओं ने कोर्ट परिसर में ही शव को रखकर घंटों हो हंगामा और प्रदर्शन किया। रिपोर्ट Hulchal News 24 Chhapra.